हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Ps Art YouTube channel पे। मेरा नाम है लीना जैन। आज का हमारा टॉपिक है best hosting for WordPress WooCommerce. तो आज के वीडियो में हम यही देखेंगे कि WordPress WooCommerce के लिए सबसे अच्छी होस्टिंग कौन से रहने वाली है। तो अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मैं नेक्स्ट कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसके नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
ओके गाइस, तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए डिस्काउंट लिंक पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे आप पहुंच जाएंगे इस वेबसाइट पर जो कि है Bluehost की। और यहाँ पर इस डिस्काउंट लिंक के थ्रू आपको मिलने वाला है एक्स्ट्रा टेन परसेंट का डिस्काउंट जो कि हमारे लिंक के थ्रू ही आपको मिलेगा। और इसके अलावा सिक्सटी फाइव परसेंट का जो डिस्काउंट है वो ऑलरेडी कंपनी दे रही है और साथ में हमारा टेन परसेंट का डिस्काउंट और होते ही सेवेंटी फाइव परसेंट का डिस्काउंट आपको देखने को मिलेगा टोटल होस्टिंग पे। ठीक है, तो यहाँ पर डोमेन पे ये चीज एप्लीकेबल नहीं है, लेकिन होस्टिंग पे आपको ये जो डिस्काउंट है एप्लीकेबल होगा। लेकिन यहाँ पर आपको डोमेन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है अगर आप होस्टिंग परचेस करते हैं तो। साथ में आपको फ्री एसएसएल सर्टिफिकेट भी मिलता है और साथ में आपको सीडीएन भी मिलता है। लेकिन यहाँ पर हमारा टॉपिक ये है best hosting for WordPress WooCommerce. तो गाइज अगर आप WooCommerce hosting को ढूंढ रहे हैं तो गाइज मेरे हिसाब से, यानी कि जितना मेरा एक्सपीरियंस है, मैं पैंसठ क्लाइंट्स को हैंडल करता हूं, उन सभी की जो होस्टिंग है वो Bluehost पर है और जिसके अंदर से मैं ये कह सकता हूँ कि कम से कम पच्चीस क्लाइंट्स ऐसे हैं जिनकी WooCommerce hosting चल रही है। ठीक है, तो वो जिस तरीके से उनके परफॉर्मेंस है, उन जिस तरीके से उनका प्रॉफिट वो लोग अर्न कर रहे हैं, तो उसको कैलकुलेट करते हुए मैं आपको कह सकता हूँ कि यहाँ पर जो है WooCommerce hosting Bluehost का बहुत ही कमाल का है। जो उनका अप टाइम रहता है उन सब चीजों से मैं बहुत काफी ज्यादा खुश हूँ। मैं खुश हूँ इसका मतलब यह है कि मैं उनका अकाउंट हैंडल करता हूँ, इसलिए मुझे पता है कि उनका अकाउंट का अप टाइम क्या है, सारी चीजें जो है वो मुझे पता रहती है। ठीक है, तो उससे उनके रेवेन्यू पे क्या इफेक्ट पड़ता है ये सब चीजें मैं जानता हूँ, उनसे ज्यादा <laughs> मुझे पता होता है क्योंकि मैं उनका अकाउंट जो है वो हैंडल कर रहा हूँ यहाँ पे। और यहाँ पर आपको अलग से एक WooCommerce hosting देखने को मिलती है। यहाँ पर WordPress hosting है, मैनेज WordPress hosting है, शेयर्ड होस्टिंग है, ये सारी अच्छी है। लेकिन अब जो है आने वाले टाइम पे Bluehost जो है वो सबसे ज्यादा फोकस करने वाला है WooCommerce पर, क्योंकि WooCommerce जो है वो बूम होने वाला है, बहुत ज्यादा बूम होने वाला है। जो लोग WooCommerce hosting ले लेते हैं, जो लोग अपना ई कॉमर्स, यानी कि WooCommerce और ई कॉमर्स एक ही बात होती है। ई कॉमर्स मतलब होता है कि अपने शॉप को ऑनलाइन लेके जाना। ठीक है, आपने कई बार सुना होगा, बहुत सारे आपने एड्स देखे होंगे कि अपने जो दुकान है उसको ऑनलाइन लेके जाओ, और उस ऑनलाइन लेके जाने को हम ई कॉमर्स बोलते हैं। और ई कॉमर्स की जो फंक्शनैलिटी हमें प्रोवाइड करवाता है वेबसाइट के केस में, उसको हम कहते हैं WooCommerce. ठीक है, और उस फंक्शनैलिटी के नाम से यहाँ पर WooCommerce hosting जो है वो लेके आया गया। तो यहाँ पर आपके पास एक अलग से ऑप्शन रहता है कि आप WooCommerce hosting लो, क्योंकि यहाँ पर WooCommerce websites के लिए सबसे ज्यादा कंपैटिबिलिटी आपको देखने को मिलेगी। हालांकि WordPress hosting सबसे बेस्ट ऑप्शन होता है, सबसे सही ऑप्शन होता है और सबसे ज्यादा हाई परफॉर्मेंस Hosting ऑप्शन जो होता है वो WordPress hosting रहता है हर वेबसाइट के केस में। लेकिन अगर आपको कंफर्म पता है कि आप WooCommerce वेबसाइट ही बनाने वाले हो तो आपके लिए सबसे बढ़िया ऑप्शन रहेगा WooCommerce वाला, ठीक है। यहाँ पर प्लान्स WordPress hosting से हल्का सा ज्यादा रहने वाला है, लेकिन फिर भी आपको जो परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा, जो आपको फीचर्स देखने को मिले, परफॉर्मेंस तो खैर आपको WordPress hosting में भी अच्छा खासा देखने को मिल जाएगा, लेकिन जो फीचर्स होंगे WooCommerce के वो आपको यहीं पर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इसलिए WooCommerce जो है मैं यहाँ पर इस वीडियो में रेकमेंड करता हूँ। लेकिन गाइस इसका बिल्कुल भी यह मतलब नहीं है कि अगर आपको ऑनलाइन शॉप क्रिएट करना है तो आप शेयर्ड Hosting नहीं ले सकते हो, ऐसा नहीं कह रहा हूं मैं। आप WordPress hosting नहीं ले सकते हो, मैनेज WordPress hosting नहीं ले सकते हो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं बोल रहा हूं। आप इनमें से कुछ भी लेकर आप वो WordPress का यूज करके, आप WooCommerce प्लगइन का यूज करके आप इजीली काम कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। आप कम प्राइस में भी ये सब चीजें कर सकते हो। शेयर्ड Hosting जो है कम प्राइस में मिलेगा, सेम प्राइस पे आपको WordPress hosting मिलता है। वो सिर्फ इसलिए मिल पाता है क्योंकि ये चीज जो है सिर्फ और सिर्फ ब्लू होस्ट ही मार्केट में अवेलेबल करवा पा रहा है, क्योंकि WordPress खुद रिकमेंड करता है ब्लू होस्ट को। आप यहाँ देख सकते हो, Bluehost is one of the top recommended WordPress providers by WordPress dot O R G. अब इसके अलावा और भी कंपनीज है जिसको WordPress रिकमेंड करती है, लेकिन वो कंपनीज इतने महंगे हैं कि आप मतलब एक बिगिनर उसको कभी अफोर्ड नहीं कर पाएगा। बिगिनर तो क्या, काफी बड़ी कंपनीज भी सोचेगी कि यार इतना पेमेंट क्यों करें, क्योंकि महीने के अगर आपको बीस हजार रुपए देना पड़े, ठीक है, तो गाइज एक अलग लेवल की चीज होती है वो। <laughs> तो इसलिए, या फिर महीने के तीन हजार भी देना पड़े तो वो भी एक बहुत बड़ा अमाउंट होता है। बीस हजार तो खैर छोड़ो, पेजली जैसी कंपनियां होती है जो बीस हजार रुपए तक लेती है, लेकिन आ, काफी सारी ऐसी कंपनी है जो आपको, जैसे किंस्टा की अगर हम बात करें, किंस्टा एक बहुत कमाल की कंपनी है, ठीक है, लेकिन बहुत महंगा है। डब्ल्यूपी इंजन कमाल की कंपनी है, Hosting कमाल की Hosting देती है, लेकिन बहुत ज्यादा महंगा है। इन सबको भी WordPress रिकमेंड करता है, लेकिन एक अफोर्डेबल प्राइस में आपको WordPress अगर कोई कंपनी को रिकमेंड करता है तो वो है ब्लू होस्ट, ठीक है। तो आप जो है इससे ज्यादा शुरू कर सकते हो। यहाँ पर आप WooCommerce hosting लो, WordPress hosting लो, कुछ भी लो, आपको एसएसएल सर्टिफिकेट फ्री में मिलेगा, सीडीएन मिलेगा। सीडीएन मतलब कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क, इसका मतलब होता है यहाँ पर जो है आपको आपका सर्वर चाहे दुनिया के किसी भी कोने में हो, लेकिन फायदा यह होगा सीडीएन होने से कि आपका यूजर जहां भी बैठ के आपके वेबसाइट को ओपन करेगा, ठीक है, मान लो कि आपका सर्वर है यूएस में, लेकिन आपका यूजर मान लो कि पाकिस्तान में बैठा हुआ है, बहुत दूर है, ठीक है, फिर भी उस यूजर के लिए सबसे नजदीकी लोकेशन, मतलब पाकिस्तान में जहां भी सर्वर पड़ा होगा ना, वहां से उसका वेबसाइट को लोड करवा दिया जाएगा। मतलब आपका सर्वर चाहे यूएस में, कोई फर्क नहीं पड़ता, आपके यूजर को वो वेबसाइट उसके नजदीकी सर्वर से मिलेगा, तो डिस्टेंस तो कम कर ही देते हैं। तो ये जो चीज होती है ये सीडीएन में होती है, और दुनिया का सबसे जो बेहतरीन सीडीएन होता है वो है क्लाउडफ्लेयर सीडीएन, और क्लाउडफ्लेयर जो है वो ब्लू होस्ट आपको फ्री में देता है। तो इससे बढ़िया बात तो कुछ हो ही नहीं सकती। और twenty four into seven expert support भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। इसके अलावा क्या क्या चीज मिलेगी वो हम आगे बात करते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज रिन्यूअल। जब आप सोच, जब भी आप एक Hosting परचेस करते हो तो हमारे दिमाग में यह हमेशा रहना चाहिए कि रिन्यूअल प्राइस क्या रहने वाली है। अभी फॉर एग्जांपल हम WooCommerce में चलते हैं।
ठीक है, हम शेयर्ड होस्टिंग का भी अगर बात करें तो वही बात है कि अभी अब जैसे कि हम देख लेते हैं सिंगल स्टोर, अगर आप एक सिंगल स्टोर बनाना चाहते हो WooCommerce hosting लेके तो four forty nine rupees per month आपको पड़ रहा है यहाँ पे। और नॉर्मली अगर बात करें तो रिन्यूअल के टाइम पे भी आपको फोर फोर्टी नाइन रुपीज पड़ा तो ये तो कोई दिक्कत वाली बात है। लेकिन आप यहाँ देखो मल्टीपल स्टोर अगर आप लेना चाहते हो, जो कि रिकमेंडेड है, मैं भी रिकमेंड करता हूँ, क्योंकि हो सकता है आपको एक से ज्यादा शॉप्स क्रिएट करना पड़ जाए। तो अब हर बार अलग अलग होस्टिंग के लिए अगर आप मान लो एक स्टोर के लिए आपने ये वाला प्लान ले लिया, अगले स्टोर के लिए फिर से आप ये वाला प्लान लोगे, नौ सौ रुपए हो गया ना, तो उस हिसाब से तो आप भले दस स्टोर बनाओ तब भी आपको पांच सौ रुपए पड़ने वाले हैं। तो ये वाला जो है ज्यादा ऑप्शन, ज्यादा बढ़िया ऑप्शन रहता है। ठीक है, आप इंडिया का सर्वर ले सकते हो, यूएस का सर्वर ले सकते हो, दोनों आपके पास अवेलेबल है, आप जो चाहे वो ले सकते हो। मैं यूएस का रिकमेंड करता हूँ क्योंकि यूएस में बैंडविड्थ अच्छी होती है, मतलब इंटरनेट की जो स्पीड है वो काफी अच्छी रहती है और इंडिया से पांच गुना ज्यादा रहती है। ठीक है, तो अब यहाँ पे आ, आपको रिन्यूअल की प्राइस देखो, तेरह सौ निन्यानवे रुपए, चौदह सौ रुपए आपको रिन्यूअल लगेगा। ठीक है, जब आप इसको रिन्यू कराओगे, जब दो तीन साल बाद जब भी आप इसको रिन्यू कराओगे, इतना महंगा आपको पड़ने वाला है। तो गाइज ये देख के हम लोग पीछे हट जाते हैं, लेकिन यहाँ खास बात यह है कि अगर आप इस नंबर पे कॉल करोगे, ठीक है, आपको फिर से मिल जाएगा 75% का डिस्काउंट, जो कि आपको हमारे लिंक के थ्रू मिलता था। ठीक है, तो आपको फिर से वही डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा अगर आप इस नंबर पे कॉल करके अपने साइट को रिन्यू करोगे। तो ये और एक अच्छी बात है ब्लू होस्ट की। ठीक है, तो हमने सारी चीजें जो है आपको मैं बता दी। आप कॉल के थ्रू कस्टमर सपोर्ट से बात कर सकते हो, चैट के थ्रू बात कर सकते हो, सारा ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है। अब हम बात कर लेते हैं प्लान्स की। अब यहाँ पर आपके पास दो प्लान्स है, सिंगल स्टोर, मल्टीपल स्टोर। एक साल के लिए लेते हो तो आप सिंगल स्टोर लो, तीन साल के लिए लेते हो तो आप मल्टीपल स्टोर लो। हाईली रिकमेंड करता हूं मैं ये चीज, क्योंकि तीन साल के अंदर अंदर हमारे बहुत सारे प्लान्स बनते हैं और उन सारे प्लान्स को एग्जीक्यूट करने के लिए आपको एक ऐसी होस्टिंग चाहिए जहां पर आपको ज्यादा से ज्यादा आप स्टोर क्रिएट कर सकते हो, ज्यादा से ज्यादा आप वेबसाइट क्रिएट कर सकते हो। तो एक ऐसी जगह आपको चाहिए, तो यहां पर आप जितने चाहे उतने स्टोर्स क्रिएट कर सकते हो। ठीक है, ज्यादा से ज्यादा स्टोर का मतलब ये होता है कि आप ज्यादा से ज्यादा डोमेन कनेक्ट कर सकते हो। ठीक है, ये मतलब होता है। अब यहां पर आपको अनलिमिटेड एसएसडी स्टोरेज मिलेगा। यहां सिंगल वाले में आपको 50 जीबी का एसएसडी स्टोरेज मिलेगा, जो कि मोर देन इनफ है। सिंगल के लिए तो आप ये मान के चलो कि 50 जीबी एसएसडी स्टोरेज बहुत ज्यादा होते हैं। ठीक है, आप इस 50 जीबी एसएसडी स्टोरेज में कम से कम 10 वेबसाइट चला सकते हो, मैंने खुद ने चलाया है। ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं आती है। लेकिन फिर भी अगर आप किसी को ऐसा लगता है कि नहीं यार अनलिमिटेड एसएसडी स्टोरेज मिलता है तो 50 जीबी के पीछे क्यों जाए, तो ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आप इसका जाओ। ठीक है, स्टोर फ्रंट का थीम जो है आपको प्री इंस्टॉल मिलेगा, जो कि एक प्रीमियम थीम रहने वाली है। इसके अलावा आपको फ्री डोमेन मिलेगा एक साल के लिए, ठीक है, और आपको फ्री सीडीएन मिलेगा, जो कि मैंने आपको कहा प्रीमियम वर्जन इसका आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा, एसएसएल सर्टिफिकेट मिलेगा, डेली मैलवेयर स्कैन आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा आपको स्टोर मैनेजमेंट की बात करें, मैनुअल ऑर्डर्स आप क्रिएट कर सकते हो, प्रोडक्ट रिव्यूज कर सकते हो, कस्टम डिस्काउंट कोड्स आप यहाँ पे कर सकते हो। ठीक है, रेजर पे पेमेंट गेटवे आपको यहाँ पे मिल जाता है और आपको स्ट्राइप पेमेंट गेटवे भी आपको मिल जाता है। तो इनमें से जो भी आप लगाना चाहते हो मिल जाता है, साथ में आपको फ्री क्रेडिट भी एक लाख रुपए का मिलता है। ठीक है, बहुत बढ़िया बात है। तो ये सारी चीजें तो हो गई WooCommerce hosting की। तो आप इनमें से जो भी चाहे वो ले सकते हो। मैं रिकमेंड करूंगा यूएस का सर्वर तीन साल की होस्टिंग और मल्टीपल स्टोर वाला आप ले सकते हो, ठीक है। ये मेरी रिकमेंडेशन है, लेकिन गाइज जरूरी नहीं है कि आपको मैं जो कह रहा हूं वही लेना है। अगर आप एक साल के लिए लेते हो तो आप ये ले सकते हो, ठीक है। तीन साल के लिए लेते हो तो आप मल्टीपल स्टोर लो, क्योंकि गाइज हमेशा एक चीज याद रखना, कभी भी कोई भी होस्टिंग परचेस कर रहे हो ना तो हमेशा तीन साल के लिए परचेस करना, क्योंकि ज्यादा सस्ता पड़ेगा और रिन्यूअल के टाइम पे आपको लगेगा यार फिर से जेब से पैसे निकालने हैं, वो नहीं करना पड़ेगा आपको, ठीक है। क्योंकि रिन्यूअल अगर आप हर साल रिन्यूअल करोगे तो आपको कभी भी पता नहीं चलेगा कि अगर मेरे वेबसाइट 18 महीने तक चल जाती ना तो क्या फायदा होता है, ये आप कभी देख नहीं पाओगे, क्योंकि आप 12 महीने के बाद रिन्यूअल में अटक जाओगे, रिन्यूअल आप कराओगे नहीं, और आपको जिंदगी में कभी ये पता नहीं चलेगा कि आप अगर 6 महीने और आपकी वेबसाइट आगे चलती तो आपको कितना फायदा होता। और गाइस मैं बता रहा हूं, मार्केट की एक सच्चाई यह है कि आप जब तक किसी भी ऑनलाइन बिजनेस, ऑनलाइन ब्लॉग कुछ भी करो, 18 महीने तक जब आप उस चीज पे टिके नहीं रहोगे आपको रिजल्ट देखने को नहीं मिलेगा। अगर उससे पहले किसी को रिजल्ट मिलता है तो वो सिर्फ और सिर्फ इसलिए मिलता है क्योंकि उसका जो जो नीश रहेगा, नीश मतलब जिस आ, काम, मतलब जो भी उसका टॉपिक रहता है, मान लो कि मैं शूज बेच रहा हूं, कोई कपड़े बेच रहा है, ठीक है, कोई फर्निशिंग आइटम्स बेच रहा है, कोई हैंडीक्राफ्ट्स बेचता है, कोई वेबसाइट मतलब खुद एक सर्विस बेचने लग, कोई प्लम्बर है, कोई कंस्ट्रक्शन का काम करता है, ठीक है। हर टॉपिक का एक अलग कंपटीशन रहता है, किसी का कंपटीशन कम रहेगा तो उसका जल्दी काम कर जाएगा, किसी का कंपटीशन ज्यादा रहेगा तो उसका 18 महीने बाद चलना शुरू होता है। तो ये 18 महीने तक कब जाएगा? जब आप कम से कम 2 साल की होस्टिंग लो, और 2 साल की होस्टिंग में कभी भी रिकमेंड नहीं करता, या तो 1 साल के लिए लो या फिर 3 साल के लिए लो। 3 साल के लोगे तो आपको सस्ता पड़ेगा, 1 साल के लोगे तो आपको 1 साल का ही पेमेंट करना, मतलब कुल मिला के ये बीच का जो 2 साल का है ना तो वो था काफी थोड़ा महंगा पड़ जाता है, इसलिए हमेशा 1 साल या 3 साल के लेना, तो वो चीज मैं आपको यहाँ पे रिकमेंड कर रहा हूँ, ठीक है। रिन्यूअल के टाइम पे दोबारा से जेब से पैसे निकलते हैं, जब भी जेब से पैसा निकलता है ना तो इंसान बहुत सोचता है, तो इसलिए मैं आपको 3 साल के लिए रिकमेंड करता हूँ। अगर आप सीरियसली किसी चीज के बारे में प्लान कर रहे हो, आप अपना करियर बनाने के बारे में प्लान कर रहे हो, तो 3 साल के लिए लेना। अगर आप ट्राई वगैरह करना चाहते हो तो वो एक अलग बात है, आप 449 रुपीज में ये भी कर सकते हो। और अगर आपको ट्राई ही करना है तो 449 भी क्यों, मैं तो ये कहता हूँ कि आप WordPress hosting ले लो, WordPress hosting भी काफी अच्छा परफॉर्म करता है। यहाँ पर आप 279 में चॉइस प्लस प्लान लो, आपको यहाँ पे डेली वेबसाइट बैकअप जैसी चीजें मिलेगी, ठीक है, आपको WordPress माइग्रेशन मिलेगा, ईमेल मार्केटिंग टूल मिलेगा, योस्ट एसईओ ऑप्टिमाइजर मिलेगा, Bluehost hosting टूल है, और सीडीएन और SSL certificate, free domain, SSD storage, unlimited bandwidth, unlimited website, सारा सब कुछ आपको यहाँ पे मिल रहा है, और वो भी उससे भी कम प्राइस में, तो वो भी एक बढ़िया ऑप्शन रहने वाला है अगर आपको ट्राई ही करना है WooCommerce के फील्ड में। और आप ब्लॉगिंग के लिए देख रहे हो तो आपके लिए जो सबसे बढ़िया ऑप्शन है वो चॉइस प्लस प्लान है, ठीक है। कमाल की चीज है, ट्राई करके देखो एक बार, ब्लॉग वगैरह क्रिएट करना चाह रहे हो तो। बाकी हमारा टॉपिक था WooCommerce, तो मैंने, मुझे उम्मीद है कि मैंने आपको सारी चीजें क्लियर यहाँ पे कर दी है। फिर भी अगर आपकी कोई भी डाउट है तो आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं।
और जो डिस्काउंट लिंक है आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल रहा है। बार बार आपको अपने स्क्रीन पे भी एक पॉपअप आ रहा होगा रेड कलर का, Bluehost discount link in description, तो वो इसीलिए मैं दे रहा हूं ताकि आप जो डिस्काउंट आपको मिल रहा है वो आप ले पाए, ठीक है। तो यही एक मेरा जो टारगेट है वो यही है कि आपको जो डिस्काउंट मिल रहा है वो आप ले पाओ, भले एक बार के लिए लो या फिर आप उस लिंक को कॉपी करके अपने पास रखोगे तो लाइफ में जब भी आपको डिस्काउंट चाहिए होगा आप उसे ले सकते हो, ठीक है गाइस। तो ये चीज कर लेना। अगर आपको क्या, क्या पता कल को मेरा वीडियो आपको मिले नहीं मिले, लेकिन आप फिर से ढूंढोगे तो शायद हो सकता है ये वीडियो नहीं मिले, लेकिन हम वीडियोस अपलोड करते रहते हैं और हमारे लगभग सारे वीडियोस में आपको डिस्काउंट लिंक मिलेगा। बाकी फिर भी अगर आपको लगता है कि यूट्यूब पे आके वीडियोस वगैरह नहीं ढूंढने हैं तो आप इस लिंक को कॉपी करके अपने पास रख सकते हो और आप जब चाहे अपने लाइफ में इस डिस्काउंट को ले सकते हो, ठीक है। और अगर आपको नहीं आता कि कैसे परचेज करना है, ये सारी चीजें आपको आइडिया नहीं है, तो मैं आपको यूट्यूब पे एक वीडियो रिकमेंड कर रहा हूँ, Bluehost hosting, ये हमारा ही वीडियो है और यहाँ पर मैं आपको परचेज करके दिखा रहा हूँ। ये जो ऑरेंज कलर का वीडियो है, यहाँ पर मैं आपको पूरा ब्लू होस्ट से होस्टिंग परचेज करके दिखा रहा हूँ। डोमेन वगैरह कनेक्ट किया, एसएसएल सर्टिफिकेट, WordPress इंस्टॉल किया, थीम इंस्टॉल किया, सारा सब कुछ मैंने आपको दिखाया है। और मान लो कि अगर आपको WordPress ही चलाना नहीं आता है, ठीक है, तो उसके लिए भी मेरे पास एक ऑप्शन है। आप यूट्यूब पे आओ और लिखो WordPress ट्यूटोरियल फॉर बिगिनर्स, और इसके बाद आपको यहाँ आगे टाइप करना है डी मार्केटिंग वॉल, और यहाँ पर आपको हमारा वीडियो मिलेगा जिसमें 5 लाख व्यू अभी फिलहाल है, ठीक है। तो आप देख सकते हो 3 घंटे 47 मिनट का ये वीडियो है और इस वीडियो के अंदर आपको मैंने कंप्लीट ब्लू होस्ट से होस्टिंग परचेस करके दिखाया है, डोमेन कनेक्ट किया है, एसएसएल सर्टिफिकेट और सारा सब कुछ आपको प्रोसेस बताया है, WordPress इंस्टॉल किया है, WordPress का कंप्लीट ट्यूटोरियल बनाया है 4 घंटे का, हर एक चीज आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी, ठीक है। डिस्काउंट लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा और जो पहले जो वीडियो मैंने आपको दिखाया था, जो ऑरेंज कलर का जो थंबनेल था, उसमें भी आपको डिस्काउंट लिंक मिलेगा। और अगर आप ब्लू होस्ट का रिव्यू देखना चाहते हो तो ये वीडियो भी है, इसमें भी आपको डिस्काउंट लिंक मिल जाएगा, ठीक है गाइस। तो इसके अलावा अगर आपकी कोई भी डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हो और मैं ट्राई करूंगा कि इन वीडियो के लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूं ताकि आप वो भी इजीली जाके देख पाओ। तो दोस्तों उम्मीद है कि वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, क्योंकि इसी से हमें आगे और ऐसे वीडियोस बनाने की मोटिवेशन मिलती है। बाकी कोई भी डाउट हो तो कभी भी आप मुझसे कमेंट में करके कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं आपकी हेल्प जरूर करूंगा। कुछ भी परचेसिंग से रिलेटेड, कोई भी सर्विस से रिलेटेड, कुछ भी अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझसे पूछ सकते हो कभी भी, ठीक है। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि फ्यूचर में अगर आप लिंक सेव करना भूल भी गए तो आप इस चैनल में आकर डायरेक्टली निकाल पाओ। और किस कुछ भी अगर आपको कोई भी दिक्कत आती है, चैनल में बहुत सारे वीडियोज ऐसे हैं ब्लू होस्ट के सब डोमेन से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोज हैं जो सब कुछ आपको हेल्प करेगा, वो इस चैनल को सब्सक्राइब करने से आपको मिलते रहेंगे। और कोई भी नए ऑफर्स आते हैं, कुछ भी होता है तो वो भी आपको मिलेगा अगर आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रख लोगे तो ये चीज भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और पसंद आए तो इसे लाइक कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मैं नेक्स्ट कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसके नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।